Welcome back traders natural gas के बारे में अपडेट लेते हैं आज। देखो नेचुरल गैस सस्टेन करने के मूड में नजर रहा है 245 के नीचे और सस्टेन कर ही गया, तीन दिन से क्लोजिंग मिली है। अब अगर इस लेवल से पुल बैक नहीं मिलता और दो सौ अट्ठाईस रुपए का लेवल ब्रेक हो जाता है तो यहाँ से जो है चांसेस बढ़ जाएंगे कि नेचुरल गैस प्रीवियस लोस तक भी टच कर सके। वन सिक्सटी फाइव तक का जो लो है वो भी हमें फिर आने वाले मंथ्स में नजर आ सकता है अगर यहाँ से ब्रेकडाउन जो है वो और हार्श हो जाते हैं तो। बट यहाँ से अगर रिकवरी आती है इन सपोर्ट लेवल से भी अगर नेचुरल गैस घूम रहा है तो वो एक अच्छा पॉइंट है। बट ये जो ब्रेकडाउन आ रहे हैं ये बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्गर नोट पे नजर आ रहे हैं, तो मुझे लगता है वो एक फैक्टर आपको देखना चाहिए। And going against the market is always a problem. ये ब्लू लाइन जो है बेसिकली यहाँ पे फर्स्ट दिसंबर के डेटा को अलग कर रही है। कल देखो एक बड़ी कमाल की चीज हुई इस लेवल पे, आप देखोगे 237 के नीचे की बात कर रहे हैं, यहाँ पे बात कर रहा हूँ। ये देख रहे हो कैसे गैप डाउन आया। अब आप समझो यहाँ पे जिसने कॉल साइड की पोजीशन बनाई होगी भाई साहब, सीधा के सीधा यहाँ पे तीन चार रुपए से भी ज्यादा का डिफरेंस आ गया होगा एक ही सिंगल टाइम में। एंड ऐसे में आप कुछ कर नहीं सकते हो। इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि जब भी मंथ एंड होता है या फिर एडजस्टमेंट्स होने वाली होती है, ट्रेड करना थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए नेचुरल गैस में, क्योंकि यहाँ पे ये जो गैप डाउन्स मार्केट के बीच में ही आ जाते हैं ये थोड़े से हार्श होते हैं। और ये सेम चीज कल विटनेस करी, कल हम किसी से बात भी कर रहे थे इसी बारे में Telegram पे। बट एनीवेज आप मार्केट में रहेंगे तो ये चीजें धीरे धीरे एक्सप्लोर करेंगे। बट आज देखो कोई गैप डाउन गैप अप नहीं रहा, नॉर्मल ओपनिंग देखने को मिली। नेचुरल गैस थोड़ा सा नीचे गया है, यहाँ पे एक जोन के अंदर ट्रेड कर रहा है। इस समय पे एक बिल्कुल सेंटर के जोन में है, 234 के रेजिस्टेंस और 230 के सपोर्ट के साथ में। दोनों साइड में से कोई एक भी लेवल ब्रेक होता है तो फिर थोड़े से ट्रेड देखने को मिलेगी। आज के दिन की अगर हम लोग बात करें, अगर एक गैप कवर हो जाता है सिर्फ एक मोमेंट के लिए भी तो एक अच्छा पॉइंट होगा मुझे लगता है। बट अगर यहाँ से नीचे नेचुरल गैस हेड होता है 230 के नीचे मिलती है अगर हमको क्लोजिंग, तो फिर आप देखोगे नेचुरल गैस में ब्रेकडाउन जो है वो थोड़े से और हार्श हो सकते हैं। ये गैप कवरिंग मैंने आपको लास्ट टाइम भी कहा था, ये गैप कवर होना चाहिए। एंड सेम चीज देखने को मिली। ये गैप अप जो बेसिकली मुझे लग रहा है ये नवंबर मंथ का एडजस्टमेंट था एंड ये गैप बहुत जल्दी कवर हुआ है एक्चुअली में, तो ये मुझे लगता है एक पॉइंट है जो आपको यहाँ पे नोट करना चाहिए। अभी के लिए कोई ट्रेड नहीं है, आज हम लोगों ने कोई ट्रेड ली भी नहीं है नेचुरल गैस में। हम लोग वेट कर रहे थे, पेशेंस थे एक अच्छी ट्रेड के, बट यहाँ पे देखो मिलेगी नहीं, पेशेंस था हम लोग को एक अच्छी ट्रेड का, बट देखो आज कोई ट्रेड अच्छी मिलेगी नहीं। आप यहाँ पोजीशन बनाओगे कोई लेवल नहीं है आपके पास में, कुछ भी नहीं मिलेगा 235 से 232 के स्कैल्प में कोई मेजर यहाँ पे टर्न नहीं हुआ होगा क्योंकि बहुत स्लो गया। आपको 15 मिनट 20 मिनट 30 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे आप पैसा तभी बनाओगे जो ब्रेकआउट्स और ब्रेकडाउन होंगे अगर आप ऐसी कैंडल्स कैप्चर करोगे। ये मूव अगर आप कैप्चर करोगे तो थोड़ा पैसा बनेगा, इसमें नहीं बनता इतना पैसा, तो वो देखना चाहिए। दूसरी चीज, थोड़ा सा नीचे निकल जाता है 230 के नीचे तो एक अच्छा जोन है जहां पर ट्रेड मिल सकती है। अपर बैंड पे जैसे मैं आपको कह रहा था, अगर यहाँ से एक रिकवरी आती है और फिर नीचे चला जाता है तो दोनों साइड ही अच्छी ट्रेड मिलेगी। बट देखते हैं क्या होता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। डेफिनेटली लाइक से लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना अगर आपको पसंद आया तो, और I will see you guys in the next episode.